क्रिकेट के फैंस को Gautam Gambhir इतना भद्दा जेस्चर करते हुए नजर आए हैं कि उसको देखने के बाद हम सबको अपना सिर शर्म से झुका लेना चाहिए। एक तरफ तो Gautam Gambhir लगातार कि भैया, अ, फील्ड पर हमको अग्रेशन दिखाना चाहिए, जो भी आपको करना है, जो भी लोगों के साथ फ्रेंडशिप करनी है, जैसा भी रहना है वो फील्ड के बाहर हो। ये उन्होंने कब कहा था और क्यों कहा था और उसमें भी क्या इनकी हिपोक्रेसी है वो मैं आपको बताऊंगी। लेकिन आप देखिए कि ये किस तरह से बाहर भी, फील्ड के बाहर भी अपना अग्रेशन, पता नहीं किस बात का गुस्सा लिए घूमते रहते हैं। Gautam Gambhir एक ऐसे शख्स हैं जिनको समझ नहीं आ रहा कि कब वो एक पॉलिटिशियन है, कब वो Bharatiyajanataparty के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है ईस्ट दिल्ली से, और कब वो एक क्रिकेटर है, कब उनको क्या स्टैंड रखना है। इतनी हिपोक्रेसी इनके सारे बयानों में दिखाई देती है। कोई आदमी का कोई बेसिक अपना एक स्टैंड लेने वाला कैरेक्टर ही नहीं है, आपको समझ ही नहीं आ रहा। मुझे लग रहा है जैसे दिन में जैसे 24 घंटे हैं तो 12 घंटे के लिए ये हो जाते हैं क्रिकेटर, 12 घंटे के लिए ये हो जाते हैं मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, बीजेपी के मेंबर। ये देखिए, फोन पर चलते हुए जा रहे थे Gautam Gambhir और उस वक्त अचानक से हुआ ये कि जो क्रिकेट के फैंस हैं वो क्रिकेट के फैंस हैं, ठीक है, उन लोगों ने जो भी किया होगा, चिढ़ाने की कोशिश की, जो भी किया उन्होंने, कोहली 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 करके उन्होंने उनका नाम लेना शुरू हो गया। आपको सबको पता ही है कि Gautam Gambhir को कोहली से बड़ी दिक्कत है और कोहली का नाम लेते हुए Gautam Gambhir उस वक्त जब फोन पे जा रहे थे, फोन पे बात करते हुए जा रहे थे, तब उनको रियलाइज हुआ कि पीछे से कुछ लोग कोहली का नाम ले रहे हैं। तो आप क्या कर सकते हो एक मेच्योर शख्स होने के नाते? We think that he should be a mature man but he isn't. वो मुड़ते हैं, चिढ़ते हैं और चिढ़कर उन फैंस को मिडिल फिंगर दिखाते हैं। जी हाँ, ये हैं आप लोगों के ईस्ट दिल्ली वालों के सिर चढ़ाए मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, जिनका जेस्चर ये है कि वो मिडिल फिंगर दिखाते हैं क्योंकि उनसे बर्दाश्त ही नहीं हो रहा एक ऐसे शख्स का नाम जिससे वो चिढ़ते हैं। एक बार ये वीडियो देखिए, देखकर सोचिए किस उम्र में जाकर आखिर किसी शख्स को मैच्योरिटी हासिल होती है, क्योंकि इस वीडियो को देख के समझ में नहीं आ पा रहा कि बड़ा आदमी भी इतना इमेच्योर हो सकता है। तो ये देखिए, ये फ्री प्रेस जर्नल की खबर मैं आपको बता रही हूँ। India versus Nepal Asia cup 2023 में इसकी हेडलाइन देखिए अब। Gautam Gambhir shows middle finger to fans chanting Kohli Kohli, watch viral video. अब ये वीडियो वायरल हो चुका है और तस्वीर आपके सामने है। हुआ ये कि गंभीर जो है वो कैमरे पर कैद हुए मिडिल फिंगर दिखाते हुए उन फैंस को जो कि Virat Kohli के फैंस थे और Virat Kohli का नाम चैंट कर रहे थे। गंभीर उस समय फ़ोन पे बात कर रहे थे और उनसे 1% की भी गंभीरता दिखाई नहीं गई।
और उन्होंने इस तरह से मिडिल फिंगर दिखाई। इस समय पर तो ये मुझे लगता है ये वो उस लेवल पे भी नहीं थे, भूल ही गए कि ये क्रिकेटर भी हैं, ये कोई इंसान भी हैं, ये मैच्योर इंसान है या फिर ये एक पॉलिटिशियन है। मतलब सारी चीज़ें भूल चुके थे, इनको समझ ही नहीं आया कि आखिर ये हैं क्या, क्योंकि इनके इतने मोड स्विच हो रहे हैं। अब इसमें एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि कैसे हर बार किसी भी अपनी गलत हरकत का या कुछ भी बोलते हैं तो उसको गौतम गंभीर राष्ट्र के साथ जोड़कर अपने आप को डिफेंड करने की कोशिश करते हैं। एएनआई जिसने इनका मिडिल फिंगर वीडियो तो नहीं दिखाया, लेकिन जाकर क्लैरिफिकेशन जरूर ले लिया गौतम गंभीर से। और गौतम गंभीर की क्लैरिफिकेशन अब जरा सुनिएगा। वो कहते हैं कि मेरा जो रीसेंट वीडियो चल रहा है इस वक्त वायरल है, वो बिल्कुल गलत है, उसमें कोई भी सच्चाई नहीं है, लोग तो वही दिखाते हैं जो उनको बोलना है। सच्चाई ये है कि जो वीडियो वायरल हुआ है उसमें आपने जो देखा वो इसलिए क्योंकि अगर कोई भारत के खिलाफ, देखिए अब कैसे ये राष्ट्र का इस्तेमाल करते हैं ये लोग, इसलिए ऐसे लोगों से बचने की आप लोगों को बेहद ज़रूरत है। अगर कोई भारत के खिलाफ स्लोगन्स का इस्तेमाल करेगा और कश्मीर के बारे में कुछ बोलेगा, दोनों ऐसे इश्यूज उन्होंने डाल दिए, तो जो सामने वाला शख्स होगा वो मुस्कुराएगा नहीं और ऐसे ही नहीं निकलेगा, वो वहां पर रिएक्ट करेगा। और फिर उसने बोल दिया, क्योंकि ऐसे शब्दों का इस्तेमाल जैसे किया जाए तो जो ये पूरा का पूरा एक इकोसिस्टम इन लोगों का है वो पूरी अच्छे से बात को फैला देता है। वो कह रहे हैं कि दो तीन पाकिस्तानी थे वहां पर जो कि एंटी इंडिया कुछ कुछ चीजें बोल रहे थे कश्मीर पर, तो ये मेरा नेचुरल रिएक्शन था, मैं कुछ नहीं सुन सकता अपने राष्ट्र के खिलाफ, तो ये मेरा रिएक्शन था। अब जरा सच्चाई देखिए, मैं ये वीडियो आपको फिर दिखाती हूँ। पीछे आपको आवाज सिर्फ और सिर्फ कोहली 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 की आ रही है। किस तरह से ये देखिए राष्ट्र का इस्तेमाल करते हैं अपनी ऐसी घटिया घिनौनी हरकतों को भी छुपाने के लिए। अभी तक तो मैं इनकी ये इस हरकत को घटिया शब्द नहीं बोल रही थी, पर अब इनके इस क्लैरिफिकेशन के बाद और बोलना चाहिए। कोहली का नाम लेना एंटी इंडिया है और जो सबूत सामने है उसको आप झुटलाते हैं राष्ट्र का नाम लेकर। इससे ज्यादा और बदतमीजी और घिनौनी हरकत कोई नहीं हो सकती। Gautam Gambhir member of parliament है, स्टार्ट बिहेविंग लाइक वन। मैं आपको क्यों बोल रही हूँ ये बात, क्योंकि ये कोई पहली बार तो है नहीं, सबको पता है कि इन लोगों के बीच में पहले से ही प्रॉब्लम्स चल रही हैं। एक बार इन्होंने ऐसे ही आरसीबी के फैंस को उंगली दिखाते हुए चुप रहने को कहा था। ये देखिए इंडिया टीवी की खबर देखिए आप, हेडलाइन में आपको बता रही हूँ, Gautam Gambhir finger on lips gesture towards RCB fans goes viral. शायद गौतम गंभीर को इस बात से बड़ी दिक्कत हो रही थी कि कैसे आरसीबी के जो फैंस हैं वो लगातार अपनी फेवरेट टीम का नाम पूरे गेम में ले रहे थे। बताइए, how childish can one be कि इस बात से भी इनको प्रॉब्लम है कि फैंस जो हैं वो अपनी फेवरेट टीम का नाम लगातार गेम में चैंट कर रहे हैं और उनको, आ, उनका मोराल बूस्ट कर रहे हैं। गंभीर ने जब अपना customary handshake with the opposition team complete किया, खत्म किया, उसके बाद एक भीड़ के सेक्शन के पास, जहाँ पे भीड़ थी जो कि चैंट कर रही थी, उनके पास जाते हैं और उनको ऐसे इशारा करके चुप रहने को बोलते हैं कि चुप रहो तुम। इसी तरह से नवीदुल हक को लेकर आईपीएल के दौरान Virat Kohli से Gautam Gambhir की नोकझोंक शुरू हो गई थी, जिसमें बाद में Virat Kohli जो है वो Gautam Gambhir को चीज़ें समझाते हुए नजर आए, लेकिन वो बिल्कुल चेहरे से विजिबली एकदम एंग्री दिखाई दे रहे थे, बिल्कुल angry young man, that complete gesture. But he such a hypocrite man. वो मैं ये क्यों बोल रही हूँ, ज़रा आप ये खबर देखिएगा, क्योंकि इसको लेकर ये लगातार बहुत ट्रोल हुए हैं अभी सोशल मीडिया पे। क्यों हुए हैं मैं आपको इसलिए बताना चाह रही हूँ कि इनका कोई अपना स्टैंड नहीं है किसी चीज़ को लेकर। ये मैं आपको हिंदुस्तान टाइम्स के हवाले से खबर बताती हूँ। दोस्ती बाहर रहनी चाहिए कह चुके हैं बहुत गुस्से में आए हुए Gautam Gambhir, and he delivers bombastic take on India Pakistan players friendly chat during Asia Cup. और जनाब खुद पाकिस्तान के कमेंटेटर के साथ बॉक्स में कमेंट्री करते हुए पाए गए। देखिए अब इनको वही मैं बोलूँ ना, कंफ्यूज आदमी, इसको समझ में नहीं आ रहा। पैसे के लिए कमेंट्री करनी है, कमेंटेटर बनना है, काम करना है, उसमें इनको फ़र्क नहीं पड़ता कि पाकिस्तान का कोई शख्स साथ में बैठा हुआ है जिसके मैच के दौरान आप ये सब चीज़ें कर रहे हैं। और वहीं इनको अचानक से बीजेपी का मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बन जाना होता है, अचानक से वोट बैंक भी देखना होता है और वहाँ पे नेशन नेशन करके बात शुरू हो जाती है और भाई दोस्ती आपको बाहर रखनी चाहिए, इससे इनको बड़ी चिढ़ मच जाती है। क्या कहा था इन्होंने ज़रा देखिए, और उसके बाद कैसे ट्रोल हुए वो भी देखिए। तो खबर देखिए, as the likes of Virat Kohli, Babar Azam, Shadab Khan were spotted sharing a laughter during Asia Cup match. मतलब हंस भी नहीं सकते अब ये लोग आपस में। गंभीर वाज लेफ्ट फ्यूरियस। और फिर Gautam Gambhir जो है वो बड़े गुस्से में आए। When you play on the field for your national team, जब आप अपनी नेशनल टीम के लिए फील्ड पर खेल रहे हैं, वैसे ये इसलिए हुआ क्योंकि इनको पाकिस्तान सामने दिखाई दिया इसलिए हुआ, और साथ में Virat Kohli है, तो इनको लगा कि इसी तरह से बयान दे के अपना रेलिवेंस बना लूँ ज़रा पॉलिटिक्स में, दूसरा काम भी तो मुझे करना है, वो दूसरे बारह घंटे वाला। When you play on the field for your national team, you must leave the friendship outside the boundary ropes. Game face होना ज़रूरी है, दोस्ती बाहर रहनी चाहिए, ये कहते हुए पाए गए। There has to be an aggression in the eyes, eyes में बड़ा अग्रेशन होना चाहिए दोनों ही प्लेयर्स के बीच में। You can be as friendly as you want after those six और seven hours of cricket. Those hours are very important because you are not just representing yourself, you are representing a nation of over a billion. अच्छा, अभी अचानक से फिर वही राष्ट्रवाद, जहां पर इनको कुछ समझ में ना आए, जहां पर इनको अपना कुछ भी वोट बैंक पॉलिटिक्स करनी हो, वहां एकदम से राष्ट्रवाद का शगुफा आपके सामने छोड़ दिया जाता है। और उसके बाद देखिए, all BJP blokes are double faced, ये कहकर Gautam Gambhir को ट्रोल किया गया क्योंकि India Pakistan Asia cup 2023 game में कमेंट्री करते हुए पाए गए after demanding it to be called off. कभी आप बोल रहे हैं कि ये तो कॉल ऑफ ही हो जाना चाहिए, होना ही नहीं चाहिए मैच, और फिर फाइनली जब पैसे की माया आती है वहां पर ये उसी मैच में कमेंट्री करते हुए दिखाई दे रहे हैं। That's why I just said ना, there is just no basic stand.
Hypocrisy की भी सीमा होती है।
इतनी हिपोक्रेसी कहाँ से लाते हो भैया? लेकिन Gautam Gambhir ने ना आज का ये जेस्चर दिखा के हम सबको एक सीख दे दी है। पता है क्या, Maturity has nothing to do with age. आप कितने भी बड़े हो जाओ, आप इमेच्योर हो सकते हो और एक छोटा बच्चा भी शायद आपके सामने ज़्यादा मेच्योरिटी दिखा सकता है। Thanks for at least this, we got to learn something, but yes, not something very nice with this kind of an image, this kind of a gesture going viral. क्या सोचेंगे बच्चे आपके बारे में? अपनी ये पर्सनल राइवलरी जो है उसको इस तरह से सबके सामने जाहिर करना। आप तो पॉलिटिशियन है ना Gautam Gambhir, तो ज़रा मैं आपको कंपेयर करके बताती हूँ। आप पॉलिटिशियन है बिकॉज आप खुद कंफ्यूज हो रहे हैं कि आप मैं क्या हूँ। आप तो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं, उसी, उसी सदन के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं जहाँ पर rahul gandhi जाते हैं। rahul gandhi को भी ऐसे ही कुछ लोगों ने मोदी मोदी कह के चांट किया था सामने उनकी bharatjodoyatra के टाइम पे। rahul gandhi ने क्या किया था? ये था उनका जेस्चर। उन्हें भी गुस्सा आ सकता था, उन्हें भी हो सकता था कि मन करे कि एकदम मिडिल फिंगर दिखा दूं आपकी तरह, बड़े अग्रेशन वाले हैं आप, बहुत गुस्से में रहते हैं। What he did was he showed them a flying kiss. और जिनको फ्लाइंग किस की ना, वो लोग भी ना हंसने लगे और एकदम बड़े खुशी से बोलने लगे, देखो rahul gandhi ने किस किया। क्यों पता है? क्योंकि वो लगातार मोहब्बत की दुकान की बात कर रहे हैं। तो जिस तरह की आप बात कर रहे हैं, जब वैसे आपके काम नहीं होंगे आपको लोग टोकेंगे, और फिर आप इसी तरह से फिर किसी Virat Kohli से, किसी और प्लेयर से बस चिढ़ते ही रहना, यही होता रहेगा बस आपके साथ। फिर सत्यमेव जयते।